Hello friends, welcome back to Pi Study Circle. My name is Tabassum और गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि 12th NIOS वाले जो इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स हैं, फरवरी 2021 में उन बच्चों का पेपर कैसा आया है और इस बार एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चंस के और किस तरीके के पेपर के आने के चांसेस हैं। सो गाइस, जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ कि NIOS बोर्ड अपने पेपर को काफ़ी टाइम you know revise करता है, क्वेश्चंस वही आते हैं आपके, घुमा फिरा के पेपर का पैटर्न तो लगभग बिल्कुल सेम ही होता है। सो यहाँ पर मैं आपको twenty, uh, two thousand, you know, twenty one वाला यहाँ पर पेपर शो करने वाली हूँ, जो अभी अभी थोड़े दिन पहले ही फरवरी 2021 सेशन में जिन बच्चों ने पेपर दिया था। सो गाइस, इससे अगली वीडियो में मैं इस पेपर को पूरा सॉल्व कर के भी लाऊंगी, पूरा hand written you know solve कर रहे हैं हम इसको, तो नेक्स्ट वीडियो में हम वो डिस्कस करेंगे। बाकी अभी फिलहाल आपको दिखा देती हूँ कि किस किस तरीके के क्वेश्चन आपके आए थे। आप देख सकते हैं <clears throat> इंग्लिश जिसका कोड है 302, 3 आवर्स का पूरा पेपर है, मैक्सिमम मार्क्स पूरे 100 है, ठीक है। साथ ही मैं आपको गाइस ये भी बताऊंगी कि अभी आप लोगों के लिए क्या-क्या प्लानिंग्स है और आप जून में जिन बच्चों को, जून 2021 में जिन बच्चों को एग्जाम देना है उनके लिए हम क्या-क्या कर रहे हैं और वो अपनी स्टडी को किस तरीके से आगे ले सकते हैं, पूरा प्रैक्टिस सेशन हम लोग शुरू करने वाले हैं। चलिए गाइस देखिए, Question Paper ए और बी सेक्शन में डिवाइड है, आप देख सकते हैं, और ए सेक्शन के सारे क्वेश्चन कंपलसरी हैं। सेक्शन बी के अंदर गाइस बात करूँ तो दो ऑप्शन गिवन है, सो आपको केवल उन दोनों में से एक ऑप्शन को सिलेक्ट करके उसी का आंसर लिखना है। अच्छा, इंग्लिश का पेपर कैसा आएगा ये पूरी वीडियो में मैंने आपको बिल्कुल डिटेल में समझाया है, इसी तरीके का पेपर उठा के। तो इंग्लिश का पेपर कैसा आएगा वो वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, ताकि एकदम डिटेल में बारीकी से आप समझ सकें कि पूरा पेपर किस तरीके से आता है बच्चों का। चलिए गाइज, सेक्शन ए आप देख सकते हैं, पहला जो आपका क्वेश्चन आया है ये फरवरी के अंदर जो पेपर में आया है, इसमें आपके 3 क्वेश्चन आए हैं। ज़्यादातर ये जो क्वेश्चन है ना, ये जो आपका होता है ना कि टॉपिक्स, इन टॉपिक्स में से किसी एक के ऊपर क्वेश्चन लिखिए, ये ज़्यादातर पेपर के लास्ट में आता है। लेकिन क्योंकि आपके 3 सेट बनते हैं ए बी सी करके, तो उनमें घुमा फिरा के मतलब आगे पीछे कर देते हैं क्वेश्चन को। 3 ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो इनमें से किसी एक टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन लिख लिए। अच्छे तरीके से इन टॉपिक्स को ज़रूर तैयार करिए, क्योंकि आपके जो ये टॉपिक्स होते हैं, मतलब ऐसे टाइप का जो ये क्वेश्चन होता है 5 नंबर का होता है, तो यही होते हैं लगभग घुमा फिरा के इन्हीं टॉपिक्स में से आपको क्वेश्चन मिलते रहते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका ये है, 3 में से एक लिखिए। टोटल गाइज आपके 26 यहाँ पर क्वेश्चन होने वाले हैं। दूसरा क्वेश्चन है गाइज आपका Letter to Editor है, 5 नंबर का है ये भी। तो अब देखिए ये जो क्वेश्चन है इन सैनिटरी कंडीशन के बारे में लिखना है, तो पूरा पेपर सॉल्व आपको मिलेगा। अभी एक दो वीडियो मतलब नेक्स्ट वीडियो में ही आपको पूरा पेपर ये सॉल्व करके मिलेगा, अभी इस पर काम चल रहा है, तो आप देख सकते हैं हैंड रिटर्न आपको मिलने वाला है। तीसरा क्वेश्चन गाइज ये रहा कि एरर है इसमें सेवन, you know, seven error है इस पूरे के पूरे पैसेज में, तो वो आपको बतानी है। एक तो ये रहा गाइज यू नो सॉल्व करके दिया हुआ भी है एग्जाम्पल के तौर पर पहला, और इस तरीके से जो ये बाकी 6 जो बच रहे हैं, ये जो आप इस उनको फिलअप करोगे तो ये आपके 6 नंबर के हो जाएंगे, आप देख सकते हैं ये रहा, ठीक है। चलिए गाइज <clears throat> ये एरर करेक्शन और साथ ही जो अभी आप आगे आपको क्वेश्चन मिलेंगे इनकी सीरीज मैं स्टार्ट कर चुकी हूँ, आपकी प्रैक्टिस क्लास शुरू कर दी है मैंने एक एक करके, तो आपकी प्रैक्टिस चलेगी। अभी जून में जिन बच्चों को एग्जाम देना है उनके लिए भरपूर प्रैक्टिस का पूरा सेशन आने वाला है।
सो गाइस अगला जो क्वेश्चन है वो है आपका कि पाँच नंबर की समरी बनाइए हंड्रेड वर्ड्स की इंग्लिश की। तो ये भी मैंने सीरीज शुरू कर दी है कि भी प्रैक्टिस कर करके हम लोग इनको करेंगे सॉल्व। तो आप देख सकते हैं इस तरीके का पैसेज आपका आया है। तो इन क्वेश्चंस को आप ज़रूर प्रिपेयर करिए, अच्छे तरीके से प्रिपेयर करिए। अगला क्वेश्चन गाइस आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है कि भाई इसमें आपको क्या करना है, सिक्स वर्ड्स के अंदर आंसर देने हैं। यहाँ से आपका लिटरेचर यानी जो बुक के क्वेश्चन आंसर होते हैं वो है, ये आपके लॉन्ग क्वेश्चन है, तो दो में से आपको किसी एक क्वेश्चन का आंसर लिखना है, ठीक है। इन दोनों क्वेश्चन को बिल्कुल टॉप पर रखिए, तैयार करिए। बाकी इंग्लिश के लॉन्ग क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है वो मैंने वीडियो पहले ही अपलोड की थी, आठ दस क्वेश्चन में मैंने आपको बताए थे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लॉन्ग, और इसके अलावा शॉर्ट क्वेश्चन भी बताए थे। उन दोनों वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी ताकि आप अच्छे से प्रिपेयर कर सकें अपने लॉन्ग क्वेश्चंस को भी, उन्हीं में से क्वेश्चंस आपके आते हैं। और गाइस अगला क्वेश्चन जो है आप लोगों का वो है read the following extract. Extract की वीडियो मैंने अभी दो चार दिन पहले ही अपलोड की थी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको उसके अंदर एक्सट्रैक्ट मैंने बताए थे विद आंसर विद एक्सप्लेनेशन। ये आपका क्वेश्चन आता है गाइस, अच्छे तरीके से इसको प्रिपेयर करिए। तो तीन चार पोएम ही आपकी जो घुमा फिरा के उन्हीं में से आपके एक्सट्रैक्ट वाले क्वेश्चन आते हैं। तो गाइस ये रहा पाँच नंबर का आपका एक्सट्रैक्ट आता है, इस तरीके से ये पूरा एक्सट्रैक्ट दे दिया और इसके नीचे तीन क्वेश्चन दे दिए, दो दो नंबर के दो क्वेश्चन होते हैं और एक नंबर का एक क्वेश्चन होता है, ठीक है। इनको अच्छे से तैयार करिए जो ये अभी आया हुआ है फेब्रुअरी के अंदर। तो दो एक्सट्रैक्ट आते हैं, या तो वो कर लो या फिर इसकी चॉइस में ये वाला है, ये वाला भी आप कर सकते हो और इसके नीचे जो क्वेश्चन है ये रहे। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट एक्सट्रैक्ट मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, ये रहे पाँच नंबर के। तो वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। काफ़ी सारे इंग्लिश की चीज़ें मैंने करा दी हैं आप लोगों को, तो पूरा बेनिफिट उठाइए, आप देख सकते हैं। गाइस अभी फैब में जो है सेवन क्वेश्चन आया था वो आया था कि भाई इस पैसेज को आप you know पढ़िए और इसके ऊपर मेक नोट्स नोट मेकिंग बनाइए। चार नंबर का क्वेश्चन है तो नोट मेकिंग की प्रैक्टिस भी मैं करवा रही हूँ, आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट पर जाकर। तो गाइस देखिए ये वाला हम लोग का गाइस ये जो आया है क्वेश्चन इस तरीके से आया था, नोट मेकिंग का पूरा पैराग्राफ, <coughs> ठीक है, इसके ऊपर आपको नोट्स बनाने थे। अगला क्वेश्चन गाइज आपका क्वेश्चन नंबर एट है जिसके अंदर एक्स्ट्रा दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन ये जो है आपका सीन एक्स्ट्रा है, सीन का मतलब पढ़ा हुआ पैसेज है कोई बुक का, और ये जो आपका चैप्टर I think ये है सुनील गावस्कर वाला my first steps का, ठीक है। तो चैप्टर भी हमारे चैनल पर चल रहे हैं, लिंक मैं दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो ये रहे एक्स्ट्रा के क्वेश्चंस, कुछ इस तरीके से चार पांच आपके क्वेश्चन हैं, इनको आप अच्छे से प्रिपेयर करिए। ये वाला एक्स्ट्रा समझ में नहीं आया तो इसको अच्छे से तैयार करिए। दूसरे को इसकी चॉइस में ये भी दिया हुआ है, one night when my mother was at you know, ये रहा पूरा का पूरा। <coughs> सो ये भी आपके चार पांच क्वेश्चन है, इसमें भी आप इनको अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। चलिए गाइज अगला जो है आपका फिर से आपका पैसेज है बी पर, तो ये भी आपका देख सकते हैं, इसके नीचे भी कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं जो जो यहाँ पर दिया हुआ है उनको बिल्कुल आपको टॉप पर रखना है, तैयार करना ही करना है, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ से आपके लगने के चांसेस हैं। तो ये रहेगा इसे आप देख सकते हैं। अगला पैसेज जो है इसके ये रहे क्वेश्चन। बाकी अगर किसी बच्चे को पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ ये जो पूरा पेपर है इसकी पीडीएफ आप टेलीग्राम पर मिल सकती है आपको, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम पर जाइए फटाफट, वहाँ पर अलग अलग जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं ना उन सभी की पीडीएफ आपको मिल जाती है। और उस पर्टिकुलर ये जो हमारा पूरा का पूरा पेपर है फरवरी 2021 वाला, ये पूरा Question Paper आपको मैं पीडीएफ जो है इसकी वो टेलीग्राम पर दे दूंगी।
क्वेश्चन नंबर नाइन है गाइस आप लोगों का। फिर यहाँ पर आपके शॉर्ट क्वेश्चन आ गए हैं बुक से, जो कि आपको you know thirty to forty words में करने हैं और तीन करने हैं। चार क्वेश्चन दिए हुए हैं, तीन करने हैं और चैप्टर का नाम भी दिया हुआ है उन्हीं के सामने। तो दो दो नंबर के तीन क्वेश्चन होंगे, छह नंबर के क्वेश्चन हो जाएंगे। तो शॉर्ट क्वेश्चंस भी मैंने आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट बताए हैं, दो पार्ट में वीडियो बनाई है, कुछ लिमिटेड सेलेक्टेड क्वेश्चंस उसमें बताए हैं। तो वो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन सभी का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आपकी तैयारी बेहतरीन तरीके से हो जाएगी। बाकी अभी हम प्रैक्टिस अपने शुरू करने वाले हैं, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक एक वीडियो आपको मिलेगी, छोटी छोटी वीडियो जहाँ पर मैं आपको सीन पैसेज, अनसीन पैसेज ये सारी चीज़ें कराऊंगी, ठीक है। <coughs> चलिए क्वेश्चन नंबर टेन है आप लोगों का कि read the passage given below, answer करिए इन क्वेश्चंस के। तो ये रहा फिर से आपका पैसेज, पैसेजेस की भरमार है, ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए पैसेजेस की भरमार होती है। इस पैसेज को भी आप बढ़िया तरीके से तैयार करिए। तो देखिए ये कुछ किसी स्टूडेंट ने लगा भी रखे हैं निशान, अच्छे से <laughs> कोशिश की है, मतलब फैब में जिसने पेपर दिए होंगे। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चन हैं, ये रहे टू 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 मार्क्स के। तो ये वाला पैसेज आप अच्छे से तैयार करिए। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम पर जाइए, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अच्छे तरीके से इस पेपर को टॉप पर रखिए और तैयार कर लीजिए। थोड़ा सा समझाने की भी यहाँ पर मैं कोशिश कर रही हूँ। बाकी जिसको डिटेल में जानना है कि इंग्लिश का पेपर कैसा आता है, एक एक क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में जानना है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, इंग्लिश का पेपर कैसा आता है वो वीडियो आपको मिलेगी। बहुत अच्छी वीडियो है और काफ़ी आपकी हेल्प होने वाली है वहाँ से। सो गाइस जी अगला फिर ग्यारहवें नंबर पर आपका फिर से पैसेज आता है। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है यहाँ पर, मैं आपको फिर से बता दूं, लेकिन उनमें से आपको ट्वेंटी सिक्स नहीं करने, क्योंकि बी ऑप्शन के अंदर आपको जो है you know एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। सो ये रहे आपके इस पैसेज से रिलेट करके भी you know दो दो नंबर के क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। ये रहे चार क्वेश्चन है टोटल। चलिएगा इस बारहवां जो क्वेश्चन है आपका वो आएगा आपका guys fill in the blanks वाला, ठीक है। <clears throat> ये रहा हमारा ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन। तो गाइस ये है आपका एक्टिव पैसिव। ये वीडियो भी मैंने बनाई थी, काफ़ी सारी आपकी प्रैक्टिस करवा चुकी हूँ मैं। सारे वीडियोस आपको सीरियल वाइज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी लगी हुई। बाकी प्रैक्टिस अभी हम लोग करेंगे। तो ये एक्टिव पैसिव से आपको बनना है, तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा। इसके बाद गाइज आप लोग की you know direct indirect speech आएगी, चार नंबर की आएगी, ठीक है। इसको करना है आपको अच्छे तरीके से, इनको तैयार करिए। फिर चौदहवां क्वेश्चन है आपका, पैसेज पढ़िए, स्टेटमेंट जो नीचे दी हुई है उनको फिर फिलअप करना है। ये आपका पैसेज है, इसको पढ़ना है और नीचे कुछ फिल इन द ब्लैंक्स हैं जिनको स्टेटमेंट बोला गया है, तो इनको फिल करनी है इस पैसेज के बेस पर। <coughs> चलिए ये भी चार नंबर का है आपका। अगला क्वेश्चन का जो हम लोग का है पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, जिसमें कंबाइंड करना है। कंबाइंड की भी मैंने पूरी सीरीज स्टार्ट कर दी है, एक दो प्रैक्टिस क्लास आपकी मैं करवा चुकी हूँ कंबाइंड करके सेंटेंस को। तो वीडियो के लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चार नंबर की आती है कॉम्बिनेशन और बहुत ईजी तरीके से आ जाएगी, कुछ नहीं करना पड़ेगा उसमें जब आप देख लोगे तो एक बार। चलिए गाइस अगला क्वेश्चन है सिक्सटीन। सिक्सटीन में फिर से फिल इन द ब्लैंक्स है, ठीक है। तो इसमें correct form of the verb से आपको भरना है, वो भी वर्ब भी मैं करवा चुकी हूँ, बाकी भी प्रैक्टिस हमारी शुरू होगी तो आप देख सकते हैं। ये वर्ब आप अच्छे से तैयार करिए। इस तरीके के छोटे छोटे पैराग्राफ आते हैं करेक्ट वर्ब की फॉर्म भरने को। यहाँ पर हम लोगों का पहला सेक्शन जो है वो खत्म हो गया, फिनिश हो गया है। आपसे बोला गया था दो सेक्शन है, सेक्शन ए कंपलसरी है, जो अभी तक हमने किया है वो सभी बच्चों को करना कंपलसरी है ऊपर वाला सेक्शन। लेकिन सेक्शन बी में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। तो जितना भी है पूरा का पूरा पेपर मैं आपको फरवरी ट्वेंटी वाला दिखा रही हूँ, बिल्कुल अच्छे से तैयार करिए। अभी अभी आया था थोड़े दिन पहले ये क्वेश्चन, और यहाँ से आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस लगने के चांसेस हैं। सेक्शन बी में गाइस आपको देखिए ध्यान से पढ़िए, अटेम्प्ट करना है, केवल किसी दो ऑप्शन में से एक ही ऑप्शन को अटेम्प्ट करना है, दोनों को नहीं करना। तो सेक्शन बी के अंदर दो ऑप्शन आपको दिखा देती हूँ। E S P for receptionist, इस टॉपिक से रिलेट करके बहुत ही अच्छी मैंने वीडियो बनाई थी और बच्चों का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है कि मैम ढूंढने से भी हमें यूट्यूब पर ऐसी वीडियो नहीं मिलती इस टॉपिक से लेकर रिलेटेड। तो उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दे दूंगी। कुछ सेलेक्टेड ऐसे क्वेश्चन हैं जिनको पढ़ लोगे ना तो ये जो आपका ऑप्शन एक है बिल्कुल ऐसा हो जाएगा एकदम क्लियर, अच्छे से पूरे नंबर यहाँ पर आप अचीव करने वाले हो। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा उस वीडियो का भी। गाइज यहाँ पर जो है आपको ये चार नंबर का पहला क्वेश्चन मिलता है, ठीक है। फिर अट्ठारहवें नंबर पर फिर आपको एक, एक और क्वेश्चन है, ये तीन बताने हैं इसमें आपको कि क्या you know request होगी, क्वेश्चंस होंगे, रिप्लाई होंगे इन चीज़ों के, तो तीन नंबर का ही है। फिर नाइनटीन पर गाइज आपका आएगा कंप्लीट द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ये दो नंबर के क्वेश्चन आएंगे, इसको अच्छे से आप तैयार करिए, ठीक है। पीडीएफ के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए फटाफट से। इसके अलावा अलावा जो गाइस हम लोग का अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे, वो है रिसेप्शनिस्ट के बारे में, चार नंबर का क्वेश्चन है। उसके बाद उसके बाद फिर लास्ट जो आपका क्वेश्चन है वो दो नंबर का क्वेश्चन है। सो गाइस यहाँ पर ये ऑप्शन वन हो गया है ख़त्म। अगर ये अच्छे से आप कर सको तो इसको कर लो। इससे रिलेटेड एक ही वीडियो अपलोड की है और एक ही वीडियो में आपके ये जो नंबर है ना सारे के सारे बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कवर हो जाएंगे। तो कितने नंबर का है आपका, चार और तीन सात और दो नौ और चार तेरह <laughs> और दो पंद्रह, पूरा पंद्रह नंबर का आपका ऑप्शन एक है। ऑप्शन बी अगर वो समझ में आए तो ठीक है, नहीं तो फिर एक ऑप्शन को करना है, ये ये है फॉर ऑफिस यूज़, ठीक है। तो ये भी पूरा पंद्रह नंबर का है। इसमें ऐसे ही आपका पहला चार नंबर का क्वेश्चन है, फिर दूसरा भी चार नंबर का क्वेश्चन है। इसके बाद गाइज आप लोगों का जो है वो दो नंबर का और फिर तीन नंबर का क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, और लास्ट में आपका दो नंबर का क्वेश्चन है। सो गाइज इस पूरे के पूरे पेपर को आप टॉप पर रखिए अच्छे तरीके से। सबसे पहले इसी को उठाइए। मैंने आपसे कई कई बार ना पचासियों बार बोला है ये बात कि भाई आप प्रीवियस ईयर Question Paper उठाइए, उनसे अपनी प्रैक्टिस को आगे बढ़ाइए। प्रीवियस ईयर बिल्कुल रामबाण का काम करता है आप लोगों के लिए। प्रीवियस ईयर जितने सॉल्व कर सको अच्छे तरीके से सॉल्व करो, उनकी कई कई बार प्रैक्टिस करो, तो पहले इसको करो सबसे पहले, ठीक है। उसके बाद अभी अभी ये जो पूरा पेपर मैंने आपको शो किया है इसको मैं हैंड रिटर्न पूरा तैयार कर रही हूँ आप लोगों के लिए, तो हैंड रिटर्न आपको पूरा सॉल्व मिल जाएगा। तो जस्ट थोड़ा सा वेट करिए एक दो दिन का, उसके बाद आपको मिल जाएगा। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको एकदम से इसकी अपडेट मिल जाए, लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसके अलावा गाइज अगर आपको ये जितने भी क्वेश्चंस अभी मैंने आपको सारे बताए हैं पूरे पेपर के अंदर, इनमें से कम से कम मैं एट्टी से नाइन्टी परसेंट क्वेश्चंस कवर करा चुकी हूँ। तो सभी वीडियोस का लिंक नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और हाँ, अब अभी आपकी मैं प्रैक्टिस क्लासेस शुरू करने वाली हूँ जिसमें आपके कॉम्बिनेशन हो जाएंगे, एरर हो जाएंगे, you know आपका जो राइटिंग सेक्शन है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो आपके पैसेजेस आ रहे हैं, जो आपके you know error correction आ रहे हैं, ग्रामर है लाइक एक्टिव पैसिव हो गया, कॉम्बिनेशन हो गया, ये सारी चीज़ें, करेक्ट वर्ब की फॉर्म हो गई, ये सारी चीज़ें मैं आपको कराने वाली हूँ। तो बिल्कुल चैनल को फटाफट से आप सब्सक्राइब कर लो, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। अब आपका प्रैक्टिस सेशन शुरू होने वाला है टेंथ वाले बच्चों का भी और ट्वेल्थ वाले बच्चों का भी, ठीक है।
और गाइज अगर इनकी और बेहतरीन आप डीपली तैयारी करना चाहते हो तो मैंने अलग से हमारा एक दूसरा चैनल है जिसका नाम है LEARN ENGLISH, LEARN ENGLISH by Tabassum। इस चैनल का लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप लोगों को। तो वहाँ पर मैं अलग से प्रैक्टिस करा रही हूँ, Chapter wise इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके you know discuss कर रही हूँ। तो इस चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर देख लो। बहुत सारी खास खास और बेनिफिशियल चीज़ों से डिस्क्रिप्शन बॉक्स भरा हुआ है, तो वहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें और बेहतरीन तरीके से मिल जाएंगी। इसके अलावा गाइस अगर आपके पास डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स है तो डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स की तैयारी के लिए आप हमारे चैनल को की अलग अलग जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उन सभी को चेक करिए। आपके Hindi, English, Geography, History, Data Entry, Painting, ये सारे सब्जेक्ट्स चल रहे हैं, पूरा syllabus चल रहा है, सीरीज चल रही है, सभी सीरीज को फॉलो करिए ताकि आपका सारा syllabus घर बैठे हो जाए कंप्लीट। वीडियो कैसी लगी हो, कहीं कोई डाउट आ रहा हो, कोई कमेंट हो, कोई सजेशन हो आपको, तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना, I will definitely reply. चलिए guys, see you in the next video. Solve करके लाऊंगी पूरा पेपर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then keep studying Pi Study. Thank you so much and good bye.